तुगा हो सुरु जादे में भोरे धिनु सरावां पारे केरे बेरावां तुगा हो सुरु जादे में भोरे धिनु सरावां पारे केरे बेरावां पूचना तुगा हो सुरु जादे में भोरे धिनु सरावां पारे केरे बेरावां पूचना तुगा हो सुरु जादे में भोरे धिनु सरावां पारे केरे बेरावां पूचना तुगा हो सुरु एंड इक बार फिर्स से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे तो गाइस जिसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि कुछी दिलों में हमारा महापर्व यानि कि छट का थेवार स्टार्ट होने वाला है तो आज के इस वीडियो में मैं आप के लिए लेकर आई हूँ तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजे और साथी आप लोग घंटे के आइकन को भी प्रेस कर लीजे ताकि जब में मैं वीडियो डालो तो आपको नौटिफिकेशन मिल जाए और फ्रेंट्स अगर आप लोग उसे वीडियो क्रियेट नहीं हो पा रही है तो मैं आप लोग को बना कर दे सकती हूँ इसके लिए आप में इसे कॉंटेक्ट कर सकते हो आपको डिस्क्रिप्सिन में सारी कॉंटेक्ट इंफॉर्मेशन मिल जाएगी तो अब इस वीडियो को हम लोग काइन मास्टर पर क्रियेट करेंगे तो चलिए हम लोग एडिटिंग स्टार्ट करते हैं मैं काइन मास्टर अप्लिकेशन ओपेंड कर लेती हूँ ये ओपेंड हो गया है इसके बाद आपको इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है यहाँ पे हम लोग वीडियो की रेसियो को सेलक्ट कर लेंगे तो अभी आपको इस वन बाई वाली रेसियो को ले लेनी है इसके बाद यहाँ से मीडिया पे क्लिक करके और आपको वीडियो में जो भी पिक्चर्स को एड करनी है उसको आपने टलेना तो यहां में पिक्चर्स को एड कर लेती हूँ इसके बाद इन्सम में हमलोग स्टार्ट पोजिशन और इन् पोजिशन को एड कर लेंगे ओके यहां पर मैंने six pictures को add किया है इसके वाद इन सब में हम लोग transition effect को add कर लेंगे तो आपको classic transition effect में आ जानी है इसमें हम लोग cross fade वाली effect को add कर लेते हैं तो उसारे में add कर लेंगे ओके इसके बाद इस video को हम लोग export कर लेंगे export होने के बाद आपको back आ जानी है और फिर से इस plus वाले icon पर click करना है और फिर से हम लोग video की ratio को select कर लेंगे तो अभी आपको 16 by 9 वाली ratio को ले लेनी है इसके बाद यहां से media पर click करके यहां पर आपको एक background picture को add कर लेनी है तो आपको जो भी background picture रखना है वो आप लोग add कर लेना ओके इसको हम लोग 19 seconds तक रख लेंगे इसको 19.2 seconds तक रख लेते हैं इसके बाद यहां से media पर click करके हमने जो वीडियो को अभी export किया उसको हम लोग इसमें आड कर लेंगे और इसको full screen कर लेते हैं अभी बिग्नेट को on कर लेते हैं इसके बाद यहां पर हम लोग blur वाली effect को add कर लेंगे इसको full screen कर लेते हैं एंड settings में आके इसको 4 रख लेंगे एंड इसको end तक रख लेते हैं इसके बाद यहां पर मैं ब्लू स्क्रिण वीडियो को एड कर रही हूँ इसकी लिंक आपको निचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी एंड इसको फुल स्क्रिण कर लेते हैं इसके बाद आपको प्रोमा की वाले आपशेन पर अना है अब इसको एनेबल कर लेंगे एंड यहां ब्लू कलर को एड कर लेते हैं ख पकेर अट स्के और घस्त कर लेंगे का registered उसकी बलेंगे यहां से मजू वीडियो को राइट साइड में ट्रीम कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर मैं एक template वीडियो को एड़ कर रहे हूँ इसके भी link आपको निचे description में मिल जाएगी और इसको blend कर लेंगे तो इसको screen करना है इसके बाद यहाँ पर हम लोग जो वीडियो को export किये उसको हम लोग फिर से इस में एड़ कर लेते हैं इस टैंपलेट वीडियो को बिंग टू फ्रंट कर लेते हैं एड इस export वाली वीडियो को इस फ्रेम में रख लेंगे अ इसके बाद इस blue screen वाली वीडियो को बिंग टू फ्रंट कर लेंगे इसके बाद इस template वीडियो को फिर से bring to front कर लेते तो guys आप लोग देख सकते हो ये video create हो गई है and songs में already add है और अगर आप लोग song change करना चाहते हो तो यहां से आप लोग template वीडियो की sound को off कर सकते हो and इसके बाद audio में आके आप अपनी file से कोई भी song इसमें add कर सकते हो इसके बाद आपको इस share वाल आइकन पर click करना है and यहां पर आप वीडियो की size को select कर सकते हो इसके बाद आप इसको export कर लोगे तो यह आपकी file में save हो जाएगी तो thank you guys for watching this video और please याड़ आप लोग जाते जाते वीडियो को like जरूर कर लो और साथी आप लोग चैनल को भी subscribe कर लो ताकि मेरी new updates की notification आप तक आसानी से पहुंच जाए और friends अगर आपने अभी तक मेरी other channel को subscribe नहीं किया है तो आप लोग जाके उसको भी subscribe कर लीजिए उन सबकी लिंक आपको उनिचे description में मिल जाएगी तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाब बाई टेक केर